नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Kumbh Rashi दिसंबर 2021 जनवरी 2022, यानी ये साल जाते जाते और 2022 का शुरुआत कैसा रहने वाला है आज हम आपको विस्तार से बताएंगे। वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो कुंभ राशि वालों, आपके लिए पहले बात करते हैं दिसंबर की, करियर से शुरुआत करते हैं। कुंभ वालों, आपके लिए दिसंबर का महीना बस ये समझ लें कि दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, क्योंकि आपका जो करियर का भाव है दसम भाव मंगल है। अब यहाँ पर दिग्बली अवस्था में है, जिसका मतलब आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाएंगे, आप और ज़्यादा पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ेंगे। और मंगल आपकी कुंडली के तीसरे भाव के स्वामी हैं और इस समय दसम भाव में होना आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि आप जो भी प्रयास करेंगे बिल्कुल सही दिशा में और उसका फल भी आपको मिलेगा। आप जितने भी आपके कार्य अभी तक लंबित पड़े हुए हैं वो पूरे होंगे, पदोन्नति होगी। और जब सूर्य आपके एकादश भाव में 16 दिसंबर को राशि परिवर्तन कर पहुंचेंगे, तब सूर्य के यहाँ पर आने से अगर हम आपके नौकरी को छोड़ दें तो देखिए व्यवसाय अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा अवसर है, लेकिन जॉब में भी आपको सफलता मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर व्यवसायी लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा वक्त है। और ये समय खासकर जो व्यापारी हैं, विदेश वगैरह जाना चाहते हैं या विदेश से लाभ दिखता है, अगर आप ऐसा कोई काम करते हैं तो ये महीना आप बढ़िया आपको प्रॉफिट होगा। तो दसम भाव में मंगल आपको क्विक रिजल्ट देंगे और स्वभाव में आवेश या आक्रामकता भी बढ़ाएंगे, यानी वाणी में तेजी, क्रोध, लेकिन एकदम से अंदर से आग, जो कि आपके कार्य में आपको सफलता दिलवाएगा। पार्टनरशिप में काम करते हैं, छोटे मोटे मतभेद हो सकते हैं। धन की बात करते हैं तो आपके जो दूसरे भाव के स्वामी हैं गुरु बृहस्पति, आपके लग्न भाव में हैं। अब ऐसे में धन जितना आएगा उतना आप खर्च भी करेंगे, तो अनावश्यक खर्चों से बचना होगा। हालांकि जो बुध हैं आठ नौ दिसंबर को करीब यहाँ पर पंचम भाव को दृष्टि कर रहे हैं, तो ऐसे में क्या होगा ना, धीरे धीरे चीज़ें आपके पक्ष में आने लगेगी। अब यहाँ पर आप किसी भी तरह का कहीं भी पैसे इन्वेस्ट करेंगे, निर्णय लेना चाहेंगे, तो अगर बड़े बुजुर्गों से आप सलाह लेकर या विशेषज्ञों की राय लेकर करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जीवन साथी से जुड़े हुए जो सप्तम भाव हैं, इनके स्वामी सूर्य की स्थिति एकादश भाव में उपस्थिति, तो क्या होगा ना, जीवन साथी से आर्थिक मदद मिलेगा, समर्थन मिलेगा, जो भी कर्जा ऋण है वो आप चुका पाएंगे। तो आपके लिए तमाम जो धन का एक बड़ा हिस्सा योजनाओं में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आगे चलकर इसका लाभ होगा। और दिसंबर का महीना आपके लिए धन के मामलों में खर्चा करा रहा है, तो ध्यान रखें। स्वास्थ्य की बात करते हैं ये महीना आपके लिए पूरी तरह से जोश, उत्साह, खुशियाँ लेकर आया है, जिसका सकारात्मक फल भी मिलेगा, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। हालांकि दसम भाव में मंगल की उपस्थिति 5 दिसंबर को आपको थोड़ा सा यहाँ पर आपको व्यायाम या योगाभ्यास वगैरह करने के लिए कहा जाता है, क्योंकि थोड़ा सा आपका ओवरवेट होने का यहाँ खतरा है। हालांकि मंगल आपको व्यवसाय में पॉजिटिव रिजल्ट देंगे, लेकिन छोटी मोटी चीज़ें स्वास्थ्य को लेकर रहेंगी। आराम करें, समस्याओं के बारे में ज़्यादा चिंता ना करें। और यहाँ आप खासकर अगर आप जैसे कि कमर दर्द, पीठ दर्द जैसी चीज़ें हो सकती है छोटी मोटी, इसका भी आप ध्यान रखिएगा। तो पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ना है। लेकिन अगर हम आपके प्रेम जीवन की बात करें, वैवाहिक जीवन की बात करें, तो प्रेम जीवन आपके लिए बढ़िया है। एक दूसरे का साथ देंगे, क्योंकि इस महीने में जो बुध हैं, गुरु हैं, एक दूसरे को दृष्टि करेंगे, जिससे आपका साथी और आपका रिश्ता दोनों ही बहुत सुंदर और संपन्न बनेगा और एक दूसरे के करीब रहेंगे। बुध आपके अष्टम भाव के स्वामी हैं, तो पंचम भाव पर दृष्टि करेंगे। अपने साथी से किसी भी तरह का सरप्राइज या उपहार वगैरह मिल सकता है। और यदि आप सिंगल हैं तो दिल की भावनाओं को व्यक्त करने के लिए यह समय उत्तम है। हालांकि संभावना ये भी है कि भावनात्मक आर्थिक रूप से आपको जीवन साथी से सपोर्ट मिलेगा और इस समय का फायदा आपको उठाना है। पारिवारिक जीवन की बात करते हैं तो आपके लग्न भाव के जो स्वामी शनि है, आपके दूसरे भाव पर दृष्टि करेंगे और दूसरे भाव के स्वामी गुरु बृहस्पति आपके लग्न भाव में उपस्थित हैं, तो यकीनन ये महीना आपके पारिवारिक जीवन के लिए बहुत सारे बदलाव लाएगा। छोटे भाई बहन को उनके कार्य क्षेत्र में पदोन्नति होगा, धन बढ़ेगा, तनख्वाह बढ़ेगी। एकादश भाव में सूर्य बुध है तो पंचम भाव की दृष्टि करेंगे तो दाम्पत्य जीवन में संतान का सुख प्राप्त करने में भी आपको मदद करेगा और संतान के साथ भी आपके रिश्ते बेहतर होंगे। सूर्य बुध जो है आपका धर्म, आपसे धर्म कर, करवाएंगे, समाज में प्रतिष्ठा बढ़ाएंगे। द्वादश भाव के जो स्वामी, चतुर्थ भाव के स्वामी द्वादश भाव में है, तो यकीनन थोड़ा सा माँ के स्वास्थ्य को कष्ट है तो उनकी देखभाल करें। इसमें पिता के साथ संबंधों को और बेहतर करें और ग्रहों की स्थिति जीवन साथी या ससुराल वगैरह से आपको लाभ दिलाएगा। वैसे आपका पारिवारिक जीवन मिला जुला हुआ है। तो इस दिसंबर के महीने में कुल मिलाकर आपको थोड़ा सा एक काम करना है कि आप अपने राशि के स्वामी को मजबूत करें। ओम संग शनिचराय नमः रोज शाम में कम से कम पाँच बार जप करें और खाने पीने की वस्तु गरीबों में शनिवार के दिन अगर आप दे सकें तो उत्तम होगा। अब बात करते हैं आपके जनवरी 2022 की। तो कुंभ वालों, जनवरी 2022 आपके लिए बहुत सारे बदलाव लेकर आए हैं। कैसे, चलिए जानते हैं। पहले बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन से। तो आपके छोटे भाई बहनों से छोटे मोटे मतभेद हैं। अब आप सोचिएगा शुरुआत में ही ऐसा नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन थोड़ा सा है क्योंकि घर में किसी का स्वास्थ्य गड़बड़ हो सकता है, तो घर का माहौल थोड़ा तनाव देगा, ऐसे में थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगर हम नौकरी व्यापार की बात करें तो लाभ ही लाभ है, खर्चे हैं लेकिन कुछ नया करने का मन में आइडिया आएगा, लेकिन कॉन्फिडेंस डगमगा रहा है, थोड़ा बहुत शत्रु परेशान करेंगे। और अगर आप जॉब करते हैं तो कोई समस्या नहीं, क्योंकि ये महीना आपके जॉब के लिए बहुत अच्छा है, आराम मिलेगा और अपने काम के लिए आपको प्रोत्साहन भी मिलेगा। पर जो विद्यार्थी हैं, आप किसी तरह कोई कोर्स करना चाह रहे हैं, आपके लिए बढ़िया है। छोटी मोटी दिक्कतें हैं लेकिन धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। आपके सीनियर वगैरह का साथ मिलेगा। अगर आप करियर की बात करें तो मन में छोटी मोटी चिंताएं हैं, किसी के साथ शेयर नहीं कर पाएंगे, धन की मुश्किलें हैं, हालांकि दोस्तों की सहायता मिलेगी, फिर भी मन में थोड़ा सा भय है तो भय को निकालें, नियमित रूप से गायत्री मंत्र पढ़ें, आपके लिए राहत की बात होगी। तो कुंभ वालों, यहाँ अगर जनवरी के महीने में आपके लव लाइफ की बात करें तो हाँ, हो सकता है नए प्रेम की शुरुआत हो, लेकिन आपके पार्टनर के मन में थोड़ी सी शंकाएं हैं, रिश्तों में थोड़ी दूरियां बढ़ सकती हैं, किसी बात को लेकर थोड़ा सा कलह है, ध्यान रखिएगा। और इस समय जी वैवाहिक जीवन आपका बहुत अच्छा है क्योंकि एक दूसरे से संतुष्ट है। पर अगर स्वास्थ्य की बात करें तो थोड़ा सा जैसे कि तला भुना हुआ ज़्यादा ना खाएं, बाज़ार की ज़्यादा चीज़ें ना खाएं, आपके लिए बढ़िया रहेगा। और 2022 में आप किन बातों का ध्यान रखेंगे? देखिए, पहला तो आपको स्वास्थ्य का ध्यान रखना है और दूसरा आप अपने राशि के स्वामी को थोड़ा मजबूत करें। ओम शं शनैश्चराय नमः का जितना ज़्यादा जप कीजिएगा उतना ही ज़्यादा आपके लिए उत्तम रहेगा। और तीसरी बात, आपके लिए जनवरी 2022 में आपको उत्साह देगा कार्य करने की। ये महीना आपको थोड़ा सा यात्रा वगैरह भी करवाएगा और धार्मिक यात्रा हो सकता है। जो बच्चे खेलकूद से संबंधित कार्य कर रहे हैं उनको प्रोत्साहन मिलेगा। इस समय ऐसे कार्य के आप करें, आपको प्रगति मिलेगी। अगर आप पैसे कहीं शेयर मार्केट वगैरह में आप लगाए हुए हैं तो आपको इनकम होंगी, पर सोच समझ कर लगाइएगा। आपकी सोच ऊंचा रहेगा और छोटी-छोटी उड़ानों से आपको ज़्यादा खुशी नहीं मिलती, तो ये ऊंची सोच आपको बड़ा पंख भी देगा। अगर आप किसी तरह का कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो ये अच्छा वक्त है। वैसे आप लोगों को इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम पिछले कुछ समय से दिक्कत जो दे रहा था वो अचानक से सब ठीक हो जाएगा। और इसमें अगर कोई पार्टी वगैरह आप जाते हैं तो बहुत सोच समझ कर बोलिएगा, किसी से झगड़ा ना हो जाए एकदम से, इसका आपको ध्यान रखना है, क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आपको नीचा दिखाएंगे तो उन लोगों को इग्नोर करें। माता पिता का सपना को पूरा करने का प्रयास करें, क्योंकि इस महीने में सपने भी पूरे होंगी। छोटी मोटी गलतियां हैं पर निराश मत होइए, क्योंकि गलतियों से ही इंसान सीखता है। हाँ, थोड़ा सा आपके लिए ये है कि अगर आप टीन एज के हैं तो लालच में मत फंसिएगा, अपने दिमाग का यूज करें, किसी की बातों में मत आए, भाव।